हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं और अपने इस नए वीडियो में आधन बात करने वाले हैं वाटर यूज इफिशेंशी जल्व उपियोग छंता हमने आपको ध्यान होगा अगर आपने देखा होगा तो उसको जो पहले हमारा वीडियो था उसमें हमने पानी से संबंदे कई साली बाते की थी जिसमें कि वाटर किस तरह से भीएव करता है तो उसी का यह फर्दर थोड़ा एलेवरेटेड रूप है अब यह प्योंगी जल्व उपियोग छंता है वाटर यूज इफिशेंशी इसका शीदर में सबजिए यूज और फिशेंशी हिंदी में बात करें तो उपयोग छंता कि चीज़ को उपियोग करनے की क्या चंता है चंता किसम होगी और और उपयोग किसका किया जाएगा पानी का तो पानी के या शिचाई जल के उपियोग करने कि चंपता है तो इसको हमें मापना यह बहुत बढ़िया परमीटर है इसको सीधे सीधे आप ऐसे समय सकते हैं कि वाटर जो ऑदी है वो इस मार्केटेवली जो उपज है ऐसी उपज जिसे हम बाजार में बेच सकते हैं ऐसी उपज को यदि हम उस पानी की मात्रा से जो इवेपोर ट्रांसपरेशन में लॉओ स हुई है या बास्त पीकराण और बास्त सर्जन वाले पूरे प्रोसेस में जितने मिली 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 मिटर पानी हमारा पौदे ने उप्योग करके बायू मंडल में भेज दिया है मिक्टी में या जो फील्ड है उस मिक्ती नीपानी का वाश्पिकान करेंगी और पूरे पानी की मात्रा से जितने किलोग्राम या उस पानी की मात्रा को उपयोग करके जितने किलोग्राम उपज ऐसी उपज जो बाजार में बेचे जाने योग्य है तो पानी की वह मात्रा जिससे हम जिसका उपयोग करके हम एक उपज को प्राप् कि यह पेरामीटर है जिससे हमें यह पतल चल जाता है कि हमें आखिर क्या-क्या काम ऐसी तरीके से करने हैं कि पोधों की जल उपयोग छंपता को पढ़ाए जा सके इसको अब चंपता बढ़ाने की बात होगी तो कुछ इसके फैक्टर्स होंगे कुछ कारक होंगे जो इसे प् सब्सक्राइब करके जितने किलोग्राम बाजार में बेचे जाने वाली उपजप्राप्त की जा सकती है उसे हम पोधों की वाटर यूज कि कहते हैं तो इसको प्रभावत करने वाले कई कारत हैं अब इसको आप ऐसे जोड़िए कि पोधा है तो पोधे को कोई चीज प्रभ प्रभावित करती है वो सारी चीजे जल उप्योग छमता को प्रभावित करेंगी जैसे आँ हम बात करें के फेक्टर्स अफेक्टिंग वाटर यूज एफिशेंशी को प्रभावित करने वाले कारक के हुआए पैर कारक कौन कोन से हैं हम एक कार करके बात करते हैं पहले जो उनका рखों की बात करते हैं जो प्लांट च्थश पाधैंग थो ऐसा सबन flatter कि के अप्रति और सब्सकी में ओग तो और धान है उसकी जल उपियोग चंता अलग होगी अर्था के पॉदे की इसपेसी यार प्रसावि कि जैसे जैसे हर बसदलती हैं तो रहा है मैं तो उप्रस सिने कह Area आपका तो गरने में कई वेराइटी हो सकती है तो उन वेराइटी हो की भी जलूपयोग शम्ता अलग अलग होती है तो क्या हुआ कि प्लांट के केस में दो में फेक्टर हुए एक वेराइटी और दूसरा अलग है मक्का की जलूपयोग शम्ता अलग है मतर की जलूपयोगों अलग अब इन फसलों में अलग अलग प्रजातिया हैं तो वह प्रजाति की बुभाई के समय के हिसाब से बुभाई के इस टाइम के हिसाब से यह बदल जाएगी उस वाराइटी की जलुक्योग छमता तो ऐसे आप दूसरे का रख्या हैं क्लाइमेटिक कंडिशन क्लाइमेटिक स्कूंधिशन बातावरण यह है कि इस इस्तितियां तो बाटावरण क कुण कुण चीसे आप लगा समझते हैं कर्यों के वाट वरन में में हमा जोटी है स्थील और सुरस्च की रोसनी और क्यों कि कि है ऐँवा और क्या होता है टेंपरेचर आफ डाफ मैं जाक्श्य आप एक शिक आह दों तो प्रिलेटिव भी तो रिलेटिव दीडियों में जी टेंप्रेचर वह वे बिदिव्ड फिबी और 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 क्या हो तक्ता है सोलर लाइट का जो क्वांटम है किसमें तीबर्ता के इंटेंसिटी क्या है लाइट इंटेंसिटी सुरज से रोस्नी आ रही है आप माल लीजिए एक ठंड के दिनों में सुरज के रोस्नी बहुत धीमी हो तो उस समय जो पोदेंगे उनकी जलुप्योग चंगता कुछ अलग होगी और जो वर्तमान में जो गर्मी का महिने चल रहा है इस समय जलुप्योग चंगता कुछ अलग होगी तो यह सारे फेक्टर्स जो बास्पोस सर्जन और बाश्पी करन को प्रभावित करते हैं वह सारे फेक्टर्स को यदि हम कुछ मात्रा तक कंट्रोल करने अब जैसे हम क्या कंट्रोल कर सकते हैं हम पोदे की सतह से ट्रांस होता है यदि हम ट्रांस परेशल इनेविटर कुछ केमिकल से हैं जो पोदेस की सतय से होने वाले बास्पोस सर्जन को कुछ हब तक रोब देते हैं यह उनका इस प्रे कर दे तो क्या होगा बास्पोस सर्जन में पानी के जो पूर रहा था उसकी मात्रा कुछ कम हो जाएगी जब कम हो जाएगी तो वाटर लोस कम हो जाएगा और वाटर बाढ़ जाएगी और क्या करें हम बास्पी करन होता है मर्दा की सतय से खेत में मिट्टी है मिट्टी की सतय से पानी बास्पन के होता है तो हमको ऐसा रस्तव अपनाएं जिससे के बास्पी करन कम से कम हो तो क्य कि कर सकते हैं कि क्या कर सकते हैं कि कि krizzik पदार्थ की पत्ते हैं या तेहनिया है या फसल के ऑफसेस हैं उसको यह सबान मातरा में जाती हैं पूरी खाली यह पर मिट्टी से जो पानी वाल क्रणा के दौरह और था उसकी महत्रा भूत जड़िए चुकि संलाइट और मिठी परत आ जाती है जैसे गंणे में पतहीं पत्ती होती है उसकी प्रश्चिश है सुक जाती है उसको बिछा देते हैं गंणे की पेड़ी में तो वो मल्चिंग का काम करती है आपने देखा होगा जो प्लांट क्रों म होती है गरनेकी उसमें जाधे पानी की अवश्यक्ता नियां या पेठी की गनी और एक काम कर सकते हैं बहुत बनीया जाले तर किशाम करते भी हैं क्या करते है। जित एक खरकत्वार प्रवंद्न में क्या होगा अब नहीं क्शेत में पानी देते हैं उसको को नक्रता है या तो फसल या फसलों के बीच नोगने वाले खर्पतवार का प्रवंधन इस प्रकार कर लिया कि जितना पानी हमने खेत में पहुंचाया है वह हमारी सिफ फसल के पास या फसल के ही काम है तो पानी दिये जाने वाले पानी की मत्रा कम होगी और फसल की पैदाबात अधिक होगा हमारी वाटर यूच इफिशेंसी वाटर यूच इसे बढ़ जाएगी यहीत हमारा देश्ट है हमें सारी वो प्रक्टिस अपनानी है वो सारे काम करने हैं जिससे ओधों की जल उपयोग छंता बढ़ सकती हो तो हम क्या करें कि खर्पतवारों को प्रकार क्रवंदित क करें के वो हसल में कम से कम आनी पहुंचाया और दिये जाने वाले खात और पानी दोन्हों का वो कम से कम उपयोग कर पाए तो इसकें क्या करते हैं यह पनी देने की उन्नत तक निकी जैसे डुप इंपरियोग करते हैं सब्सक्राइब करने में बहुत कम पानी लगेगा लेकिन पैदावार जदे मिलेगी जब कम पानी लगा के जदे ज़्यादे पैदावार मिले तबी वार्ट इनूस इफिसेंटी वर्ती है में नमी की मात्रा को किस प्रकार बना के रखें तो दो चीज तो हमने अभी बात करी एक तो हम खर्पद्वार का प्रबंदन कर लें वहिंद म्रदा नमी को हमारी बना कर रखता है और और हम क्या करें हमें दूसरा कांव करना पड़ेगा जो मल्चिंग जो क्रोप उफसल के या उपसेस हैं उनको खेत में चोड़ने हम तो वह मिट्वन गलेंगे शड़ेंगे और करवनी को कि दरनखन रखता है ज़ितना कर convergence पदार जदे होगा मिट्टी उतने ही जदे मात्रा में पानी को अपने अंदर रोक सकती है और दूसरा फाइदा क्या होगा कि मिट्टी में पॉशक तब्तों का भंडार बढ़ेगा जब पॉशक तब बढ़ेंगे तो भसल की पैदावार भी बढ़ेगी क्योंकि वहीं सकता कम होगी अर्था पानी कम लगाना पड़ा लेकिन पैदावार अधिक मिली जिसके करण हमारी जल उप्योग चंता या वाटर इलूज इफिसेंसी फिर बढ़े तो एक यह काम करते हैं चोथा काम क्या करते हैं फॉर्टिलाइजर उर्वरक आपने देखा होगा जैसी ज चलने लाइक जब इस्तिक्यों जाती है तब हम उर्वरक का प्रियोग करते हैं और उर्वरक की बार आप देखते हैं कि फसल पर एकदम बढ़वार होती है लंबाई में बढ़ती है पत्तियों की संख्या बढ़ती है पोदों के कल्ले बढ़ते हों जब यह सब चीज पान पानी के लिए बढ़ जाये तो हम उर्वरक ऐसी अवस्ताओं में देना चाहिए जिन अवस्ताओं में पोदे को हम पानी देते हो एक बार दूसरी अवस्ता वो जब हम नहीं रट दिया तो उसके बाद हमारी मिठी में उतनी नमींद्वी पोदे पानी के मध्यंत्रे उस उर्वरक का प्रियोग कर सकें तो जब उर्वरक का प्रियोग करेंगे अच्छे से तो फसल की पैदावार बढ़ेगी पैदावार बढ़ेगी पानी हमने उसी टाइम पे दिया है तो औरतात क्या हुआ कि सही समय पे पानी देने से और सही समय पे उर्वरक का प्रियोग कर प्लांट पॉद्धों की संख्या जितनी अधिक मात्रा में तो क्या होगा उज्जादे पानी लेंगे युद्ध ज्यादे जरूरत होगे आपके घर में एक लोग हैं तो आप हो सकता है थोड़ी से लेकिन जब 6 लोग होंगे तो आपको ज्यादे खाना बनाना पड़ेगा वैसे ही मिट्टिक खेट में अगर पौधों की संक्या अधिक है तो उस अधिक संक्या की भरबाई करने के लिए हमें उर्बरक अधिक देना पड़ेगा उर्बरक जब ज्यादे देंगे तो वह देखा लगवत 75-85 प्रतिशत तक भात पानी से बनावता है तो जब पोदों की संक्या दिखोगी तो नेचरली हमारी पानी की मान भी बढ़ेगी तो हमें क्या करना है पोदों की उतनी संक्या को रखना है खेत में जितनी बैग्यानिक विदी से अधित्तम पैदावार के ल लाइन की दूरी जो बतायी गई है न फ्रक्राण्यान हूं जया कि संक्या उतनी ही हमारी अग्या में तो हमारी पानी से कि संक्या पानी से मांत्रा में अपस प्राप्त हो रजी Sig कि बढ़ जाएगी आप इसको समझे जैसे आप बहीचा लगाते हैं तो बहीचे में आप आम के पोदा लगा रहे हैं मान लीजिए और आपको दशारी प्लांट है आपने आठ वाई नौ मीटर यह आठ वाई आठ मीटर यह साथ वाई साथ मीटर की दूरी पर लगा अब यह दिमान लेजिए आपने पोदों के संख्या बढ़ानी है तो क्या करना पड़ेगा इसके सिंकम करना पड़ेगा आपने हाइडेंसी की प्लांटिंग की और आपने यह तीन मीटर पर आपके पोदों की संख्या बढ़ेगी तो आपको जब वारुए से चाही करेंगे पानी मात्रा है 9 вниз my 9 मीटर और 3 में justify कुणके जब पोदों की जग्या फानीं की माहनहीत अदिक होगी यह जलूपयोग संता अ हमने देखा कि यह क्या था अगर हमारे नीमाग में यह दिमारे हमारे पड़ते समय सिचाह करते समय यह 25 वीमन रखने कि किसमप्तार को पौदे के काममें ला सकते हैं कि आप नह्र से जाधे पानी SL& मिट्टी को समतल कर नहीं देखें तो पानीि प्वही समन्हामड रहते हैं कम होगा मैं इस अलाक होगा केक। समतल रखें किसी भी प्रकार करें कि खेद आम समतल बना रहें पटेला लगाएं भी मुचा निचा है तो उस तो पटेले से और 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 ज्यादे मात्रा ना है तो लेबलर लेकर के उसे सब्सक्राइब करा लेना चाहिए क्योंकि यहीं से हमारी जल उप्लियों चंता बढ़ाने की सुर्वात होती है जुताइब से ही फिर हमारी फसल का चुनावेशा करने चाहिए मौसम के इस मौसम में और अपनी पानी की सप्लाई कैसी है इन दो के इसाब सामें फसल और फसल की कि इन दो को चुना चाहिए फिर क्रलिशन को कि उस फसल में किस-कि समय पानी आवस्च्ञ है उन अवस्थाओं को और कृति करोती रहो अंच्तिक अवस्थाएं है अब यह जो क्रांटिक अवस्थाय ताहिं क्या है सिचाई को किस हिसाब से सब्सक्राइब करते हैं जिसे बोते सब्सक्राइब को आखिर किन चीजों क्या आधार मानते हुए कब कब प्लान करना चाहिए और क्या फेक्टर होंगे जिनके आधार पर हम सिचाइब करने चाहिए तो यह हमारे नेक्स टॉपिक में जिसमें इडिकेशन सद्रीवी की बात करेंगे अगर आपको पसंद है तो कमेंट जरूर कीजिए जो भी आपके डाउट है वह कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए गा जिन लोगों आप तक सब्सक्राइब किया है जरूर सब्सक्राइब की दिनक राॉर कोש लिए डिए्टिंग टो करेंगे आपकेशन गुम्सक्राइब कीुछ दॉच्शाएमामे जरूर